नमस्कार अब देख रहे हैं बोक्साथ इस ट्रकर बल्यूड सूपरस्टार अजे देवगन की मच अवेटेड फिल्म ताना जी दानसंग वरियर का दूसरा ट्रेलर रिलीज हो गया है इस ट्रेलर में दिखाया गया है कि एक वक्त सोने की चुडिया कहे जाने वाले भारत वर्ष को किस तरह की साजीशों के जरिये लूटा गया इस ट्रेलर में ताना जी मालूसरे के करदार में अजे देवगन बेहत दमदार नजर आ रहे हैं वहीं यह भी दिखाई देता है कि यह फिल्म काफी भवय तरीके से बनाए गई है जिसमें आपको अकल्बनिय दृष देखने को भी लेंगे जैसे कि फिल्म बाहुबली में देखे गए थे तरीब तीन मिनट के इस ट्रेलर की शुरुआ संजय मिश्रा की आवाज से होती है वो कहते हैं कि भारत एक सोने की चुडिया पर कई बाहरी आक्रमोने ने इस चुडिया की आत्मा को चलनी कर दिया दूसरे ट्रेलर में गजब के डायलोग्स सुनाई देते ह और दिखाई देते हैं युद्ध की तैयारी और युद्ध के हैरत अंगेज नजारे फिल्म के डायलोग्स आपका दिल जीत लेंगे दूसरे ट्रेलर में ऐसे कई डायलोग्स की जलक आपको मिल जाएगी फिल्म मात्रे भूमी के प्रती अथा प्रेम की भावना से भरी है और इसे देखते हुए आप गरोगा भी अनवोग करेंगे पहले ट्रेलर की तरह ही इस दूसरे ट्रेलर को भी पी सीरीज के आधिकारिक यूट्यूब चैनल पर रिलीज किया गया है ट्रेलर को फैंस का काफी अच्छा रस्पॉंस मिला है पहले तीन घंटे में ही इसे करीब पाँच लाख लोग देख चुके थे फिल्म तानाजी दरन संग वारियर अगले महीने 10 जनवरी को रिलीज हो रही है इस फिल्म में अज़े देवबन तानाजी मालुसरे के करदार में है तो काजूल उनकी पतनी सावित्री बाई मालुसरे के करदार में सैफ अली खान ने उदेभान राठोर का करदार निवाया है जो फिल्म का मुख्य खलनायक है शरत केलकर ने छत्रपती शिवाजी महाराज का रोल किया है ये फिल्म बॉक्स आफिस पर जरूर कमाल करेगी इतना पक्का है इस फिल्म को महाराष्र में राज ठाकने की पार्टी महाराश्र नव निरमार सेना ने भी सपोर्ट किया है फ्रेंड्स आपने भी इस फिल्म के तानाजीत अन्संग वरियर के दूसरے ट्रेलर को देख लिया है तो कमेंट करके हमें बताएं कि आपको ये कैसा लगा साथ इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना नभूलें